Episode 57 की शुरुआत होती है हकान से, जो कि अंशुमन के बिहेवियर से काफ़ी गुस्से में होता है और कहता है, अंशुमन तुमने ये अच्छा नहीं किया, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तभी बुलुत अपना बैग लेके आता है। हकान कहता है, इसमें क्या है? बुलुत कहता है, इसमें मेरे टॉयज़ है। देमेत कहती है, ये तुम वहाँ लेके क्यों जा रहे हो? बुलुत कहता है, क्योंकि मैं वहाँ से अंकल के घर चला जाऊँगा ना। देमेत कहती है, लेकिन मैं और हकान चाहते हैं कि तुम हमारे साथ रहो। बुलुत कहता है, मैं यहाँ कभी कभी आता रहूँगा ना। देमेत कहती है, लेकिन वो सेम नहीं होगा। बुलुत कहता है, लेकिन मुझे अंकल के साथ रहना है और वहाँ तो नज़ली भी होगी। तभी हकान कहता है, हमारे पास तुम्हारे लिए बहुत अच्छा सा सरप्राइज़ है, जिसे सुन के बुलुत काफ़ी खुश हो जाता है। इधर नज़ली कोर्ट जाने के लिए निकल रही होती है, तभी वहाँ डेनिस आता है और कहता है, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। नज़ली कहती है, अब जब कि तुम सच जान ही गए हो तो मुझसे क्या चाहते हो? डेनिस कहता है, मुझे बस ये जानना है कि बुलुत की कस्टडी मिलने के बाद तुम ये फेक मैरिज कब तोड़ोगी? नज़ली कहती है, मुझे नहीं पता। आगे डेनिस कहता है, चलो मान लिया कि तुमने ब्रेकअप कर लिया, लेकिन ये बात तुम बुलुत को कैसे समझाओगी? नज़ली कहती है, बुलुत भले बच्चा है लेकिन वो तुमसे ज़्यादा समझदार है और वो हमें ज़रूर समझेगा। डेनिस कहता है, बुलुत अपने माँ बाप को खो चुका है और वो तुम्हें उनकी जगह देखता है, तो एक छोटे बच्चे को कैसे समझाओगी कि तुम्हारी शादी फेक थी और तुम लोग एक छोटे बच्चे की साइकोलॉजी के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? नज़ली कहती है, मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूँगी जिससे बुलुत हर्ट हो और तुमसे बस इतना ही चाहती हूँ कि तुम इसके बारे में किसी को भी ना बताओ। इधर कोर्ट में लॉयर बहुत सारे पॉइंट्स रखते हैं कि बुलुत वहाँ खुश नहीं है। आगे जज बुलुत से पूछते हैं कि वो क्या चाहता है। बुलुत कहता है, मुझे अंकल और नज़ली के साथ रहना है। डेमेट आंट भी अच्छी है, मेरे लिए बहुत सारे टॉयज़ लाती है, लेकिन कभी-कभी डांटती भी है। और हकान अंकल भी मुझे डांटते हैं, लेकिन नज़ली ने और अंकल ने मुझे कभी नहीं डांटा। और अगर मैं अंकल के घर गया तो वहाँ बहुत खुश रहूँगा और ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई भी करूँगा। आगे जज फरीद के हक़ में फ़ैसला सुना रहे होते हैं, तभी वहाँ डेनिस आता है और कहता है, मुझे कुछ ज़रूरी बात बतानी है। आगे फिर डेनिस को समझाने की कोशिश करता है कि वो फेक शादी के बारे में जज को ना बताए। इधर फतोश और मनामी कोर्ट का डिसीजन जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस होते हैं और प्रे कर रहे होते हैं कि फरीद को बुलुत की कस्टडी मिल जाए। इधर बहुत कुछ सोचने के बाद डेनिस जज को कहता है, नज़ली और फरीद बुलुत के लिए अच्छे पेरेंट्स साबित होंगे और नज़ली बुलुत को खुश रखने के लिए सब कुछ करेगी, जिसके बाद जज फैसला फरीद के हक में सुनाते हैं। आगे हम देखते हैं कि फरीद, बुलुत और नज़ली इससे काफ़ी खुश होते हैं और घर आते हैं, जहां बुलुत फरीद से कहता है कि अच्छा हुआ आप दोनों ने शादी कर ली और मैं यहां आ गया, वरना मुझे वहीं रहना पड़ता।
फेरिद कहता है, और हम ऐसा कभी नहीं होने देते। इधर हकान और दिमित कोर्ट के डिसीजन से काफ़ी अपसेट होते हैं, जिसके बाद वो दोनों कंपनी आते हैं, जहां उन्हें ये पता चलता है कि अब वो कंपनी नहीं आ सकते क्योंकि वो बुलुत की कस्टडी हार चुके हैं, जिसके बाद हकान बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। इधर डेनिस घर आता है और अंशुमन कहती है, कहाँ थे तुम? मैं कितना परेशान थी, तुम्हें बार बार कॉल कर रही थी लेकिन तुम्हारा नंबर ऑफ था। डेनिस कहता है, मैं फेरिद और नजली के साथ कोर्ट में था, वो बुलुत की कस्टडी जीत चुके हैं। अंशुमन कहती है, हाँ मुझे पता चला, फतोश ने बताया मुझे। आगे अंशुमन डेनिस से बाहर चलने को कहती है, जिसके बाद दोनों बाहर जाते हैं, जहां पार्किंग एरिया में डेनिस और अंशुमन की किसी से लड़ाई हो जाती है। आगे अंशुमन डेनिस से कहती है, क्या अब हम कुछ भी नहीं करेंगे? डेनिस कहता है, क्या करना चाहिए हमें? जिस पे अंशुमन कहती है, हम इसकी गाड़ी को तोड़ सकते हैं। जिसके बाद डेनिस और अंशुमन उस बंदे की कार की कांच को तोड़ रहे होते हैं, तभी वहां पे वो लोग आ जाते हैं। जिसके बाद अंशुमन अपने कार की नेम प्लेट हटाती है और डेनिस और अंशुमन वहां से भाग जाते हैं। इधर नजली और फेरिद किचन में होते हैं, जहां नजली फेरिद से पूछती है, क्या तुमने बुलूत की कस्टडी के बारे में अपनी मदर को बताया? फेरिद कहता है, अभी तो मैंने नहीं बताया है लेकिन मैं बता दूंगा। और एपिसोड भी यहीं ख़त्म हो जाता है। सो गाइस, आज की वीडियो आपको कैसी लगी है Comment करके ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है और भी वीडियोस बनाने की। हम फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.